तो दोस्तो आई चोड़े हम एक नई वीडियो के साथ और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वाटसअप के एक नए feedback के बारे में जो की दोस्तो बहुती बहुती बहुतरीन feature हम कह सकते है privacy के एन पर है तो दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते हो कि यहाँ पर WhatsApp में आप किसी को भी जब फोटो या वीडियो सेंड करते हो तो वो फोटो और वीडियो वो सामने वाला कभी भी जो है उसे उपन करके देख सकता है तो दोस्तों अगर हम बात करें इस नए वाले फीचर की तो यह फीचर दोस्तों इससे जुड़ा हुआ है और यह फीचर कैसे काम करने वाला है तो आज हम इसे के बारे में बात करने वाले हैं तो आप सभी जानते हो कि आपने जगर किसी को फोटो या वीडियो सेंड करी है, तो वो कभी भी उस वीडियो को या फिर फोटो को यहाँ पर आसानी से देख सकता है. लेकिन दोस्तो ये फीचर जो मैं आपको बताने валा हूँ, ये है दोस्तो यहाँ पर विव वनस, जी हां दोस्तो जब आपको और फोटो या याँ पर वीडियो को सेंड करते हैं तो ये फोटो और वीडियो जब सेंड हो जाएगी तो وہ सामने वाले को सरीफ और स्रिफ दोस्तो एक बार ही वो देखने को मिलने वाली है कहने का मतलब जैसे ही मान लीजे आपने किसी को वो फोटो या फिर वीडियो को सेंड किया सामने वाला जैसे ही उसे देख लेता है दोस्तो उसके बाद वो जब चाहे तब उसे नहीं देख पाएगा कहने का मतलब स्रिफ एक ही बार जो है वो उस photo या वीडियोको देख सकता है उसके बाद दोस्तों वो चाहकर भी उस photo या वीडियोको नहीं देख सकता है जिया दोस्तों यही WhatsApp का नएा feature है और यह कैसे काम करता है और आपको कहां से इसे जो है use करना है ये भी हम जानेंगे दोस्तों जैसे कि आप screen पर देख पा रहे हैं जब भी अगर आप किसी को photo या video को send करना चाहते हैं तो इसी तरह से जैसे कि हम पहले photo या video को choose करते थे हमारे gallery से तो आपको इसी तरह से जाकर अपने उस photo या video को select कर लेना है और उसके बाद attach करने के बाद दोस्तों यहां पर एक option आपको दिखाई दे रहा होगा जहां पर लिखा हुआ है one और side में देख सकते हैं यहां पर one लिखा हुआ है इस पर आपको select कर लेना है जो कि select करते ही green हो जाएगा दोस्तों और उसके बाद जो है आप उसे directly send कर दीजे और जैसे ही आपने send किया है और आप देख सकते हैं यहां पर format भी उसका बदल जाता है और जैसे ही सामने वाला इसे देखेगा तो दोस्तों एक बार देखने के बाद अगर वो दुबारा उस पर click करेगा तो वो बिलकुल भी देख नहीं पाएगा अगर आपके whatsapp में यह option नहीं देखने को मिल रहा है तो आप तुरन जाकर play store से इसे अपडेट कर लीजे आपके whatsapp को तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना की तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में